नमस्कार, मैं पवन कुशवाहा हमारे खास कार्यक्रम स्मरण में आपका स्वागत करता हूं। हम आज बात करेंगे दुनिया की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी होने का दावा करने वाली और वर्तमान में देश की सत्ता पर काबिज भारतीय जनता पार्टी की, जो आज 6 अप्रैल 2021 को 41 बरस की हो गई है।
उन्नीस सौ इक्यावन में श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा स्थापित की गई भारतीय जनसंघ के विलय के साथ 6 अप्रैल 1980 को पार्टी के पुरोधा अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी ने हिंदुस्तानी आवाम के सामने एक राजनीतिक पार्टी के तौर पर भारतीय जनता पार्टी की स्थापना की। अटल बिहारी वाजपेयी को पहले अध्यक्ष के तौर पर मनोनीत किया गया। नई नवेली बनी पार्टी को चार वर्ष में ही कमल के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने का मौका मिल गया। चुनाव तो बड़ी जोर शोर और उम्मीदों से लड़ा था, मगर पार्टी सिर्फ दो सीट पर ही जीत पाई।
लेकिन राजनीति में कभी कोई चीज़ स्थायी नहीं होती है, वैसे ही यह बेहद कम दो सीटों वाली जीत भी स्थायी नहीं रही और उन्नीस सौ उन्नबे के चुनाव में यह पार्टी छियासी महत्वपूर्ण सीटों पर कब्जा कर जनता के सामने अपनी सशक्त उपस्थिति दर्ज करा चुकी थी। पार्टी की पकड़ गांव से शहरों और शहरों से महानगरों तक धीरे-धीरे बढ़ती जा रही थी।
1990 में आडवाणी के नेतृत्व में रथ यात्रा निकाली गई, जिसमें पार्टी देश भर में मजबूत हुई। भारतीय जनता पार्टी ने भारत के इतिहास में घटित बाबरी मस्जिद ढहाने वाली घटना के साथ राजनीति में राम के नाम को भी खूब भुनाया।
उन्नीस सौ छियानवे के आम चुनाव में आखिर वह दिन आ गया जिसका इंतजार पार्टी की नींव रखते समय पार्टी के पितृपुरुष अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी ने देखा था। पार्टी कमल के निशान पर पहली बार सत्ता पर काबिज हो गई और पार्टी के प्रधानमंत्री बने अटल बिहारी वाजपेयी।
मगर यह जीत खुशी की अधिक वक्त तक साथ नहीं रह सकी और गठबंधन वाली सरकार कुछ ही समय बाद गिर गई। मगर दो सीटों से शुरुआत करने वाली पार्टी ने देश की सत्ता अपने हाथ में लेने तक कभी भी संघर्ष से मुंह नहीं मोड़ा और दोबारा अपनी ज़मीन तैयार करने में जुट गई। भाजपा ने दो छोटे-छोटे कार्यकाल करने के बाद 13 अक्टूबर 1999 को पार्टी के गठबंधन की मजबूत सरकार बनाई और एक बार फिर सत्ता के शिखर पर पहुंच गई।
देश को भारतीय जनता पार्टी ने कवि हृदय और दूरदृष्टि वाला प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के रूप में दिया। पार्टी के अनुसार यह भाजपा का सबसे सुनहरा दौर था। देश में पार्टी के प्रधानमंत्री के साथ ही देश के कई राज्यों में भी पार्टी और उनके गठबंधन की सरकारें काम कर रही थी। इसी कार्यकाल में भाजपा ने मिसाइल मैन के नाम से दुनिया में विख्यात एपीजे अब्दुल कलाम को राष्ट्रपति बनाया।
यह वही कलाम साहब थे जिसके नेतृत्व और भाजपा की सरकार में हिंदुस्तान परमाणु संपन्न देश बना। अटल जी के पहले अध्यक्ष बनने के बाद से आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, वेंकैया नायडू, नितिन गडकरी जैसे प्रतिभाशाली नेता पार्टी अध्यक्ष बने और इनके कार्यकाल में पार्टी खूब फली फूली।
लेकिन पाँच साल का संपूर्ण कार्यकाल पूर्ण करने के बाद आम चुनाव में जनता ने भाजपा को दूसरा मौका नहीं दिया और सत्ता की चाबी दशकों से भारत पर राज करने वाली कांग्रेस के हाथ में आ गई। कांग्रेस ने लगातार 10 साल तक मनमोहन सिंह के नेतृत्व में शासन किया।
फिर आया सन 2014 आम चुनाव का वक्त और यूं कहें कि भाजपा का सबसे सुनहरा काल, जिसने देश में भाजपा के हालात ही बदल कर रख दिए। भाजपा के ही गुजरात से चार बार के मुख्यमंत्री रहे नरेंद्र मोदी का उदय हुआ और 2014 के आम चुनाव को मोदी के नाम से लड़ा गया और भाजपा को देश की जनता ने उम्मीद से बेहतर परिणाम दिए और भारी बहुमतों से विजय दिलाई। नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बने।
भारी बहुमत से विजय रथ पर सवार भाजपा ने देश के लिए नासूर बन चुकी समस्याओं का समाधान कर देश भर में एक क्षेत्र राज किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि को पार्टी ने खूब भुनाया और 2019 के आम चुनाव को भी मोदी के नेतृत्व में लड़ा और पुनः देश की जनता का आशीर्वाद भाजपा को मिला। भारी बहुमत से भाजपा की दोबारा सरकार बनी। भाजपा अपने सिद्धांतों के अनुसार ही वर्तमान दौर में देश पर शासन कर रही है।
शून्य से शिखर तक का यह सफर तय करने वाली भारतीय जनता पार्टी अटल जी के सुनहरे दौर से निकलकर मोदी जी के स्वर्णिम युग में आ गई है और देश की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी के रूप में कार्य कर रही है। तो यह था हमारा खास कार्यक्रम स्मरण। हम आपको यूं ही देश और देश से जुड़ी जानकारियों से रूबरू करवाते रहेंगे। अब हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।